नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। समाहरणालय सभागार में उपायुक्त कुलदीप चौधरी की अध्यक्षता में पीसीपीएनटी एक्ट से संबंधित जिला सलाहकार समिति की बैठक हुई।
Civil surgeon doctor Sahir Paul ने एक्ट के संबंध में जानकारी को साझा करते हुए बताया कि जिले में कुल 16 अल्ट्रासाउंड सेंटर पंजीकृत है। राज्य से प्राप्त निर्देश के आलोक में निजी clinic doctor x-ray, Gayatri Seva Sadan, health centre Chakradharpur, Gangotri nursing home Jagannathpur के साथ एमओयू किया गया है, जहां गर्भवती महिलाओं को उनके गर्भावस्था के दौरान कम से कम एक बार अल्ट्रासाउंड की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। उपायुक्त ने पंजीकृत अल्ट्रासाउंड क्लिनिक से आवश्यक रूप से ऑनलाइन फॉर्म प्राप्त करने और नियमित रूप से अनुमंडलवार संस्थाओं का निरीक्षण करने का निर्देश दिया। बैठक में मौजूद समिति के सदस्यों के समक्ष गोवा हॉस्पिटल द्वारा प्रस्तुत सेंटर नवीनीकरण आवेदन के अतिरिक्त टाटा हॉस्पिटल नोआमुंडी द्वारा निबंधित मशीन को नए भवन में स्थानांतरित करने से संबंधित प्राप्त आवेदन को जांच उपरांत सर्वसम्मति से स्वीकृति दी गई।
तातनगर प्रखंड के लोआहातू से रोलाडीह जाने वाले मार्ग में होनगाड़ा नाला में पुलिया निर्माण का शनिवार को मझगांव के विधायक नीरल पूर्ति ने भूमि पूजन किया।
भूमि पूजन के मौके पर विधायक ने कहा कि क्षेत्र के विकास के लिए लगातार प्रयासरत है। क्षेत्र में पुल, पुलिया, सड़क, चेक डैम, जल मीनार का निर्माण कराया जा रहा है। उन्होंने कहा कि होनगाड़ा नाला में पुलिया निर्माण होने से गांव के लोगों को बरसात के समय में आवागमन में सुविधा होगी, साथ ही प्रखंड कार्यालय जाने में दूरी कम होगी। उन्होंने कहा कि विपक्ष के षड्यंत्र के कारण कुछ समय तक झारखंड को अस्थिर करने का प्रयास किया गया, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बिना वजह जेल जाना पड़ा है। उन्होंने कहा कि चंपाई सोरेन सरकार के नेतृत्व में झारखंड राज्य को विकास के अग्रणी क्षेत्र में शामिल करने के लिए सभी मिलकर प्रयास करेंगे। उन्होंने कहा कि नई सरकार में दीपक बिरुआ को मंत्री बनाए जाने से विकास तेज गति से होगा। आप खेल से जुड़ा सामान खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की क्या जरूरत है, अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन है ना। हम आपको हर आइटम जमशेदपुर से भी कम कीमत पर चाईबासा में उपलब्ध कराते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए तो चिंता ही नहीं करनी है। चाईबासा शहर के सदर बाजार में एफएस टावर और जेएमपी चौक के पास दोनों ही जगहों पर संचालित होता है अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन। तो फिर सोचना क्या है, आइए अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन और अपना पैसा और समय दोनों बचाइए।
कार की सर्विसिंग या फिर डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो अब जमशेदपुर क्यों जाना, चाईबासा में भी होगा सारा काम, वह भी विश्वसनीयता के साथ। Junction point Bosch service centre में चार पहिया वाहन से जुड़ा सारा काम होता है, वह भी भरोसे के साथ। Accidental service, denting painting, servicing, wheel alignment, washing, pickup and drop facility, pollution certificate, car accessories, यह सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध है। हमारा पता है चाईबासा टाटा मार्ग, टेकासाई, चाईबासा।
अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ पश्चिमी सिंहभूम का एक प्रतिनिधि मंडल ने नए उपायुक्त कुलदीप चौधरी को गुलदस्ता देकर स्वागत किया।
उपायुक्त ने प्रतिनिधि मंडल को आश्वासन दिया कि शिक्षा के विकास के लिए और शिक्षक से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए वे हमेशा तत्पर हैं। शिक्षक अपनी समस्याओं को लेकर कभी भी हमसे मिल सकते हैं। प्रतिनिधि मंडल में संघ के अध्यक्ष उपेंद्र सिंह, असीम कुमार सिंह, सुनील कुमार, नेल्सन नागोसिया और अनुराग वर्मा शामिल थे।
कांग्रेस के पूर्व जिला अध्यक्ष सोमाय गागराई की कांग्रेस भवन चाईबासा में शहादत दिवस मनाया गया। कांग्रेसियों ने उनकी तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी।
कांग्रेसियों ने कहा कि सोमाय गागराई सौम्य स्वभाव के थे। उन्होंने कांग्रेस का प्रचार प्रसार पूरी निष्ठा से किया। जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में उनके कार्यों को सदैव याद रखा जाएगा। इस मौके पर जिला अध्यक्ष चंद्रशेखर दास, महासचिव त्रिशानु राय, रंजीत यादव, जितेंद्र नाथ ओझा, लखन बालमुचू, रूप सिंह बारी, प्रदीप बिरुली आदि शामिल थे।
झारखंड मुक्ति मोर्चा की पश्चिमी सिंहभूम जिला समिति पंचायत से लेकर प्रखंड एवं जिला स्तर पर न्याय यात्रा का आयोजन कर हेमंत सोरेन के विरुद्ध केंद्रीय जांच एजेंसियों के सहयोग से भाजपा और केंद्र सरकार के द्वारा रचे गए षड्यंत्र का पर्दाफाश करेगा।
हेमंत सोरेन की रिहाई के लिए न्यायपालिका का दरवाजा खटखटाएंगे। मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा तथा सरना स्थलों पर भी उनकी रिहाई के लिए पूजा अर्चना की जाएगी। न्याय दिलाने और उन्हें अविलंब जेल से रिहा करने की मांग को लेकर झामुमो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। आज चाईबासा परिसदन में संपन्न झामुमो की जिला कमेटी की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। 20 फरवरी को रविंद्र भवन में होने वाली बैठक में कार्यक्रमों को लेकर रणनीति तय की जाएगी। आप सोने और चांदी का आभूषण खरीदारी करना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। श्याम ज्वेलर्स में आपको सोने और चांदी के लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित मूल्य पर मिलेगा। श्याम ज्वेलर्स में सोने और चांदी के आभूषण की शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी है, तो फिर ज्यादा क्या सोचना है, आज ही आइए श्याम ज्वेलर्स। हमारा पता है सोनारपट्टी, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
व्यवहार न्यायालय चाईबासा की अदालत ने दो अलग अलग मामले में नाबालिग लड़की से छेड़खानी करने के आरोपी नरेंद्र दत्ता को सात वर्ष की सजा और चार हजार रुपए जुर्माना और एक अन्य मामले में आर्म्स एक्ट के आरोपी हरीश गोप को तीन वर्ष की सजा और पाँच हजार रुपए जुर्माना की सजा सुनाई है। गोइलकेरा थाना के नरेंद्र दत्ता पर 17 जून 2022 को नाबालिग लड़की से छेड़खानी किए जाने का मामला दर्ज कराया गया था। गोइलकेरा थाना पुलिस ने मामले का अनुसंधान करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। प्रथम अपर सत्र न्यायाधीश की अदालत ने साक्ष्य के आधार पर आरोपी को पोक्सो एक्ट के तहत सजा सुनाई। वहीं एक अन्य मामले में झिकपानी थाना में मंझारी थाना के थई गांव निवासी हरीश गोप पर 14 जुलाई 2022 को अवैध हथियार रखने का मामला दर्ज किया गया था। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी की अदालत ने पर्याप्त साक्ष्य के आधार पर आरोपी को सजा सुनाई। चाईबासा चेंबर के अध्यक्ष मधुसूदन अग्रवाल के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने शनिवार को नव पदस्थापित उपायुक्त कुलदीप चौधरी से मुलाकात की। इस दौरान शहर एवं जिले की विधि व्यवस्था एवं विभिन्न मुद्दों पर विस्तृत चर्चा करते हुए निदान पर चर्चा हुई। उपायुक्त ने चैम्बर को आश्वस्त किया कि समस्या कैसी भी हो, जिला प्रशासन त्वरित कार्रवाई कर निदान निकालेगा। आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नए खबरों के साथ, तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।